अक्सर जब हम सभी परिशान होते हैं तो परिशानी के उपाई के लिए कुछ भी करने के लिए तयार हो जाते हैं बस किसी तरह से समस्या खत्म हो जाए और हमारा पिंड छोड़े इस कामना में हम लगे रहते हैं कुछ तो समस्या का हल खोजने के लिए गलत रास्ते पर भी चल देते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जो हर समस्या का समाधान धार्मिक तरीकों से खोजते हैं, जिसमें ज्योते शास्त्र सबसे महत्वपूर्ण है, वहीं कई बार ऐसा भी देखा जाता है, कि ब्यक्ति पैसे की समस्या से बहुत परिशान रहता है, और पैसे कमाने के लिए भी बहुत मेहनत करता है, लेकिन सफल नहीं हो पाता है, ऐसे में कई लोग गलत रास्ता भी अपना लेते हैं, पैसे की तंगी का मतलब है, आर्थिक परिशानी, पैसों की परिशानी का कारण होता है, लोगों की आय का कम होना, और उनका अपने ही पैसे को सही तरीके से इस् पीड़ी आधुनिक जनेरेशन के नाम से भी जानी जाती है लेकिन फिर भी आस्था से जुड़े हुए लोग आज भी पुराने रिवाजों का पालन करना जानते हैं और लोग कहते हैं बाप बड़ा न भाईया सबसे बड़ा रुपाईया कई लोगों को लगता है कि ये बात बिल्कुल सही है वो कहते हैं कि आखिर पैसे से ही रोटी कपड़ा और मकान खरीदा जाता है लेकिन आपको बता दे कि जोते शास्त्रों के मुताबिक चार राशी के जातकों की किस्मत पलटने वाली है या यूं कह लें कि लोटरी लगने वाली है वहीं इनके काफी दिनों से सोई हुई किस्मत भी जागने वाली है इन राशी वाले जातकों को बड़ा धन लाब होने वाला है और रुका हुआ धन वापस मिल सकता है इतना ही नहीं यह भी आपको बता दे कि यह समय आपके लिए बहुत ही लाबकारी रहने वाला है हो सकता है कि कई दिनों से जो भी रुके हुए कारे थे वो अब जाकर पूरे होंगे और सफलता के कई नए मौके आपको हासिर होंगे और आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा इसके साती साथ इनके रोजगार के छेत्र में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं हम जिन चार राश्यों के बारे में बात कर रहे हैं व कर रहे हैं वी और आपको हास्त गार राश्यों के लाश्यों के अजिए और उकार रहे हैं आपको हास्त बात कर रहे हैं हाँ